काफ़ी दिनों से आप लोग सुभागपुर से Pachperwa के बीच में जो electrification के कार्य बचे हुए हैं, गोंडा बढ़नी Gorakpur सेक्शन पे, उसकी अपडेट मांग रहे थे। तो मैं आज आपके लिए इस electrification की अपडेट लेके आया हूँ Balrampur से। तो इस समय मैं Balrampur के फ्रेट लाइन पे हूँ। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे पोल्स लगाने का और वायरिंग का काम पूरा हो चुका है। तो मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये सेक्शन पे जो काम बचा हुआ था सुभागपुर से Pachperwa के बीच में, वो कंप्लीट हो चुका है पूरी तरीके से। और इस सेक्शन को पिछले सैटरडे यानी 11 फरवरी को चार्ज करके एक बार इलेक्ट्रिक लोको से ट्रायल भी करवाया जा चुका है। और अब यहाँ पे जो छिटपुट कार्य बचे हुए हैं, जैसे कि पोल्स पे मार्किंग करना और <clears throat> जो हमारे क्रॉसिंग पे बैरियर्स लगाना और उनको पेंट करने का काम, ये अभी चल रहा है और ये अपने लास्ट फेज़ में है। तो यहाँ Balrampur पे तो सारे कार्य संपन्न हो चुके हैं। धीरे धीरे मैं आपको Balrampur स्टेशन की तरफ लेके बढ़ रहा हूँ। तो मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इस सेक्शन पे जो फाइनल ट्रायल था लोगों का, वो भी करा लिया जा चुका है। और जैसा कि न्यूज़ निकल के आ रही है कि शायद से 22-23 को हमारे जो पूर्वोत्तर रेलवे के पीसीईई यानी प्रिंसिपल चीफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, वो इस रूट का इंस्पेक्शन कर सकते हैं Pachperwa से सुभागपुर तक, जिसके बाद वो अपनी रिपोर्ट देंगे और फिर इस रूट पे भी इलेक्ट्रिक लोको चलने शुरू हो जाएंगे। तो जहाँ तक अभी न्यूज़ निकल के आ रहा है कि 22-23 के इंस्पेक्शन के बाद 25 तक वो क्लियरेंस दे सकते हैं इस रूट पे, और 25-26 के आसपास या फिर मार्च फर्स्ट से हमारे सेक्शन पे इलेक्ट्रिक लोको से ट्रेन चलने लगेंगी। इलेक्ट्रिक लोको से ट्रेन चलने का फ़ायदा ये होगा इस सेक्शन पे कि जो हमारे गोंडा पे लोको चेंज होते थे हम सफ़र के और अंत्योदय और मुंबई वाली जितनी ट्रेन्स थी, वो समय बचेगा। गोंडा पे अमूमन ट्रेनें आधा घंटा पैंतालीस मिनट रुक जाती थी, जो मुश अब electrification के बाद 10 से 15 मिनट में ही रवाना कर दी जाएंगी। तो electrification का फ़ायदा तो होगा, लेकिन साथ में हमें ये भी देखना पड़ेगा कि अगर electrification के साथ साथ 100 से स्पीड बढ़ा के 110 कर दी जाए इस रूट की एमपीएस, तो उससे भी काफ़ी समय की बचत होगी। तो ये था Balrampur से आज के लिए अपडेट।